हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का हमारे इस लाइव स्ट्रीम bsc biowallah में। दोस्तों, आज इस लेक्चर में हम आपसे बीएससी बॉटनी यानी कि सेकेंड सेमेस्टर के एक नए टॉपिक के बारे में पढ़े बताएंगे, जिसका नाम है Riccia. Riccia के बारे में आज हम आपको बताएंगे। ये आपके bsc 2nd semester botany की पहली यूनिट है, ठीक, जिसका नाम है introduction to archegoniate and bryophyta, ठीक। यानी कि प्रीवियस क्लास में मैंने आपको आर्चिगोनिएट के बारे में बताया, bryophytes के बारे में बताया और bryophytes के कुछ कैरेक्टर्स के बारे में भी डिस्कस किया। लगभग मैंने वहाँ पे ट्वेंटी कैरेक्टर से ज़्यादा यानी कि बीस से ज़्यादा कैरेक्टर के बारे में मैंने आपसे डिस्कस किया, ठीक। इस लेक्चर में हम आपको ब्रायोफाइटा के एक और एक बात और बता दें आपको, मैंने प्रीवियस क्लास में आपको bryophytes के क्लासिफिकेशन के बारे में भी बताया था। तो अगर आप क्लासिफिकेशन, आर्चिगोनिएट और उसके जनरल कैरेक्टर को नहीं देखे हैं तो उस वीडियो को जाके देख लीजिए, क्योंकि आज हम क्लासिफिकेशन के टॉपिक को आगे बढ़ा रहे हैं। यानी कि अगर आप क्लासिफिकेशन को नहीं देखे तो कृपया जाके देख लीजिए, ठीक। तो उसमें मैंने क्या बताया था कि क्लासिफिकेशन जो था, तो मैंने उसमें बताया कि जो आपका ब्रायोफाइटा होता है, ब्रायोफाइटा को तीन भागों में बांटा गया था। कितने भागों में? तीन। पहला था आपका hepaticopsida, दूसरा था एंथ्रोसिरोप्टोप्सिडा और तीसरा था ब्रायोप्सिडा। तो आज हम hepaticopsida, ठीक, और आपका जो दूसरा, सॉरी, आज मैं आपको hepaticopsida, जिसको हम लोग, जिसको हम लोग लीवर वर्ड के नाम से जानते थे, किसके नाम से? लीवर वर्ड के नाम से जानते हैं, उसी के बारे में आज हम आपसे डिस्कस करेंगे। यानी कि hepaticopsida के एक ऑर्डर की बात करेंगे। एक ऑर्डर जो है आपका मार्केंसियल्स आपके hepaticopsida में आता है। आज उसी के एक जीनस Riccia के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, ठीक। किसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं? Riccia. ये आपके पॉइंट ऑफ व्यू यानी कि आपके मिड टर्म एग्जाम और सेमेस्टर तथा प्रैक्टिकल के एग्जाम से के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही मस्त है। यानी कि ये क्वेश्चन आपको प्रैक्टिकल एग्जाम में भी देखने को मिल सकता है, आपके मिड टर्म एग्जाम में भी और यूनिवर्सिटी एग्जाम में देखने को मिलेगा ही, ठीक। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं Riccia के बारे में, ठीक। तो Riccia को मैंने बताया कि hepaticopsida का मेंबर है, जिसमें एक ऑर्डर आता है मार्केंसियल्स, जिसमें एक फैमिली है आपकी रिक्सियसी, रिक्सियसी फैमिली का एक जीनस है Riccia. आज उसी के बारे में हम लोग यहाँ पे समझेंगे, ठीक। तो आइए फटाफट से आप लोग हेडिंग लगा लीजिएगा Riccia. Riccia के बाद आप लोग लगाइएगा सिस्टमेटिक पोजीशन, जिसको शॉर्ट फॉर्म में एसपी बोला जाता है। क्या जाता है? एसपी। सिस्टमेटिक पोजीशन को शॉर्ट फॉर्म में एसपी बोला जाता है, ठीक। ये पॉइंट आप लोग नोट करिए।
तो आपका जो ये ब्रायोफाइटा है यानी कि Riccia की बात करते हैं, ये ब्रायोफाइटा यानी कि डिवीज़न ब्रायोफाइटा में आता है, ठीक। और किस क्लास से, तो मैंने बताया कि hepaticopsida से आता है। इसमें एक ऑर्डर आता है मार्केंसियल्स, जो उस ऑर्डर से बिलोंग करता है, और उसी ऑर्डर में फैमिली है आपका रिक्सियसी, जिसका एक जीनस है Riccia. आज उसी के बारे में हम बात करते हैं। पहले थोड़ी सी इंट्रोडक्शन आपको हम bryophytes के बारे में बताते हैं कि bryophytes होते क्या हैं, ठीक। तो जो आपके bryophytes है, ठीक, वो टेरेस्ट्रियल है। अगर आपको बताया जाए कि पहला लैंड प्लांट, पहला लैंड प्लांट कौन सा है, तो आपका आंसर होना चाहिए bryophytes, ठीक, क्योंकि जो ब्रायोफाइट है इसकी ओरिजिन एल्गी से हुई है, ठीक। एल्गी कहाँ रहते हैं? वाटर में। और bryophytes कहाँ होते हैं? टेरेस्ट्रियल में, यानी कि एल्गी आपका जल में रहता है और आपका जो bryophytes है वो कहाँ पे रहते हैं? थल पे, स्थल पे, ज़मीन पे, ठीक। तो कुछ ऐसे ऐसे स्पीसीज हैं ब्रायोफाइटा के जो टेरेस्ट्रियल नहीं है, यानी कि वो वाटर में पाए जाते हैं। तो इससे ये मतलब निकलता है कि आपका जो ये एल्गी है वो कहाँ से, मतलब आपका जो ब्रायोफाइट है उसकी ओरिजिन किससे हुई है? एल्गी से हुई है, ठीक। ये थोड़ी सी बातें रही आपके ब्रायोफाइट के बारे में। अगर आप ब्रायोफाइट के बारे में और जानना चाहते हैं, ठीक, तो आप प्रीवियस क्लास को देख लीजिएगा, ठीक। तो वही बातें यहाँ पे बताई गई है। All species of Riccia are terrestrial. जो Riccia का स्पीसीज होता है, लगभग सभी स्पीसीज है वो क्या होती है? वो टेरेस्ट्रियल होती है, यानी कि स्थल पर पाई जाती है, ठीक। बट जो Riccia फ्लूटेंस है, ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि ऐसी कौन सी स्पीसीज है जो एक्वेटिक है, तो आपका आंसर होना चाहिए Riccia फ्लूटेंस। जो Riccia फ्लूटेंस है ये क्या है? एक एक्वेटिक स्पीसीज है, ठीक। क्या है ये? एक्वेटिक स्पीसीज है जो आपको कहाँ मिलती है? जल में दिखाई पड़ती है, ठीक। और ब्रायोफाइट की एक पॉइंट आप और बताते हैं आपको, जो आपके bryophytes होते हैं, ब्रायोफाइट की जो साइज होती है, साइज ब्रायोफाइट कितने बड़े का होगा, तो उसकी जो साइज होती है वो पंद्रह नैनोमीटर, सॉरी मिलीमीटर, पंद्रह से तीस मिलीमीटर होता है। कितने होता है? पंद्रह से तीस मिलीमीटर, यानी कि जो आपको ये पॉइंट दिख रहा है इससे भी छोटा होता है आपका Riccia और marchantia, ये सब जो bryophytes होते हैं ये इससे भी छोटे होते हैं। लेकिन इसको तब कैसे दिखा जाता है? माइक्रोस्कोप की सहायता से देखा जाता है आपका ये Riccia, ठीक।
अच्छा, अभी मैंने बात किया था आपसे Riccia फ्लूटेंस के बारे में, ठीक, जो कैसी स्पीसीज है, एक्वेटिक स्पीसीज है। तो मैंने आपको बताया कि जो Riccia होता है, bryophytes होते हैं, उसकी जो साइज होती है वो पंद्रह से कितनी, तीस मिलीमीटर होती है, ठीक, तीस मिलीमीटर होती है। अब आपको बताएंगे जो आपके बीएससी के सेमेस्टर एग्जाम से के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है। आपको एक क्वेश्चन मिलता है दो नंबर का, जिसमें आपसे पूछा जाता है कि आपको इसमें तीन क्वेश्चन मतलब तीन bryophytes के नाम लिखने होते हैं जो एक्वेटिक होते हैं, ठीक। तो मैंने आपको बताया जो Riccia फ्लूटेंस होता है, Riccia फ्लूटेंस वो कैसा है, एक्वेटिक है, ठीक, जो आपको यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है Riccia फ्लूटेंस। दूसरा को है आपका, आपका दूसरा है रिक्सियस कार्पस। क्या है, रिक्सियस, रिक्सियस कार्पस नेटेंथ। क्या है, नेटेंस, नेटेंस, ठीक। तो Riccia, Riccia, रिक्सियस कार्पस नेटेंस जो है ये आपका क्या है, एक एक्वेटिक bryophytes है। एक आप एक दो हो गया। तीसरा है आपका, तीसरा, तीसरे नंबर पे आता है आपका राइला। क्या आता है, राइला। जो राइला है ये क्या है आपका, ये आपका क्या है, एक एक्वेटिक, यहाँ पे ए लगा लीजिएगा, राइला एक्वेटिक स्पीसीज है bryophytes का, ठीक। तो ये कुछ बातें रही ब्रायोफाइट की जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया। और एक पॉइंट आपको बता देते हैं, जो Riccia होता है वो आखिर पाया कहाँ जाता है। तो Riccia जो होते हैं वो आपके Riccia marchantia, ये आपके कहाँ पे होते हैं, ये आपके रॉक पे भी, यानी कि आप सीधे सीधे बोलिए कि जो bryophytes होते हैं वो कहाँ पाए जाते हैं। तो आपके जो bryophytes होते हैं वो इपीफिलस होते हैं। क्या होते हैं, इपीफिलस। इपीफिलस का मतलब क्या होता है, इपीफिलस का मतलब ये होता है, इपीफिलस का मतलब होता है कि जो आपके bryophytes हैं वो कहाँ होते हैं, लीफ पर। जैसे कोई डेड लीफ हो गई, लीफ पर ये उग जाएंगे, किस पे, ऑन लीफ पर, ठीक। जैसे रेडुला है, रोडुला जो है, रोडुला, इसका एग्जाम्पल होगा रोडुला। रोडुला जो होता है वो कहाँ पे पाया जाता है, वो आपका पाया जाता है आपके लीफ पे, ठीक। उसके बाद आता है आपका जो Riccia होते हैं वो इपीफाइटिक होते हैं। क्या होते हैं, इपीफाइटिक, इपीफाइट, ठीक। इपीफाइट का मतलब होता है पेड़ के ऊपर पाया जाना, यानी कोई पेड़ है, ठीक, पेड़ के कोई प्लांट है तो प्लांट के ऊपर अगर कोई bryophytes का मेंबर पाया जाता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, इपीफाइट। इपीफाइट नाम देते हैं किसको, जब कोई स्पीसीज यानी कि bryophytes का जब किसी प्लांट पे ग्रो कर जाए, ठीक। तो ऐसे बहुत सारे स्पीसीज हैं जो आपके इपीफाइट्स होते हैं। कुछ होते हैं जो रॉक्स यानी चट्टानों पे पाए जाते हैं, कुछ होते हैं जीरोफिटिक होते हैं यानी कि जो मरुस्थल पे पाए जाते हैं। तो ये सब करेक्टर किसके हैं, bryophytes के, ठीक।
तो आइए अपने पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। हम लोग आपसे बात करते हैं कि जो ब्रायोफाइट होते हैं, ठीक, वो कैसे होते हैं। तो जो ब्रायोफाइट का मेन प्लांट बॉडी होता है, ठीक, क्या होता है, मेन प्लांट बॉडी होता है, वो गैमेटोफाइट होता है। क्या होता है, गैमेटोफाइट। गैमेटोफाइट का मतलब एन, ठीक, जैसे आपका जो गैमेटोफाइट है वो कैसा होता है, एन होता है, सॉरी हाँ एन होता है। और जो स्पोरोफाइट होता है वो कैसा होता है, टू एन। तो आपका जो ये आपका Riccia है, ठीक, ये कैसे होते हैं, ये गैमेटोफाइट होते हैं, स्पोरोफाइट भी होते हैं, बट कुछ टाइम के लिए, ठीक, अभी उसके बारे में हम आगे बात करेंगे। ये कैसे होते हैं, स्पोरोफाइट भी होते हैं, ठीक। आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे बढ़ते हैं और समझते हैं। और जो आपका ये Riccia होता है ये कैसे होते हैं, थैलस के रूप में होते हैं। किसके रूप में, थैलस के रूप में। थैलस का मतलब क्या हुआ, जो इसके प्लांट बॉडी है यानी कि रूट स्टेम लीफ में आप डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाओगे, ठीक। आगे बढ़ते हैं हम लोग और कुछ बातें समझते हैं bryophytes की। तो जो आपके Riccia होते हैं या फिर कोई bryophytes हो गया, वो कैसे होते हैं, वो आपके होते हैं डाइकॉट मछली ब्रांच, ठीक, डाइकॉट मछली ब्रांच होते हैं, डार्सल होते हैं और वेंट्रल होते हैं। डार्सल और वेंट्रल का मतलब बाद में समझेंगे, पहले हम लोग डाइकॉट मछली ब्रांच का मतलब समझते हैं। डाइकॉट मछली का मतलब होता है जब कोई स्पीसीज हमेशा दो भागों में बटे, ठीक, कितने भागों में बटे, दो भागों में, उसे डाइकॉट मछली ब्रांच बोलते हैं, ठीक। मान लीजिए ये कोई Riccia है, सपोज करिए ये Riccia है, ये ग्रो किया इस प्रकार से, ठीक, इस प्रकार से ग्रो किया, तो इसमें देख रहे हैं कि दो ब्रांचेज हुई, तो कैसे हुए, डाइकॉट मछली ब्रांच। जब ये वाला ग्रो करेगा तो फिर ये भी ऐसे स्ट्रक्चर ही बनाएगा, ऐसे स्ट्रक्चर ही बनाएगा, ठीक, यानी कि ये दो स्ट्रक्चर बनाएंगे। ये जब ग्रो करेगा तो ये भी ऐसे ही बनाएगा और ये भी दो आगे चल के दो Riccia का निर्माण करेंगे। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, डाइकॉट मछली ब्रांच। तो आपको जो ये फिगर दिख रहा है ये Riccia रोसेट का है, Riccia रोसेट का है, जिसमें डाइकॉट मछली ब्रांच आपको दिखाई गई। उसके बाद मैंने बताया कि जो आपके Riccia होते हैं उसमें दो प्रकार की स्ट्रक्चर पाई जाती है, यानी कि उसमें दो पार्ट होते हैं। पहला होता है dorsal when dorsal surface, dorsal surface और वेंट्रल सरफेस। डार्सल सरफेस क्या होता है पहले उसको समझिए। जैसे आपके हथेली में एक तरफ वाइट होता है और दूसरी तरफ हल्का वाइट होता है, यानी कि जैसे आपका ये हथेली हो गया, ठीक, हथेली मान लीजिए, तो इस पर दो सरफेस है गया, तो जो आपका वाइट दिखाई पड़ता है जिसपे रेखाएं होती हैं उसको सपोज करिए वो डार्सल है, ठीक, वो डार्सल है, उस डार्सल सरफेस पे आपको क्या-क्या देखने को मिल सकता है, तो डार्सल सरफेस पे आपको राइजोइड्स देखने को मिल जाएगा, ठीक, राइजोइड्स देखने को मिलेगा। और क्या-क्या देखने को मिल जाएंगे, यानी कि राइजोइड्स में आपको, अम, जो है कि स्मूथ वाल राइजोइड और ट्यूबरकुलेट राइजोइड देखने को मिल सकते हैं, ठीक। उसके बाद आपको जैसे आपको ये दिखाई पड़ रहा है, ठीक, उसके बाद आपको एक सरफेस होता है वेंट्रल सरफेस। वेंट्रल सरफेस पे क्या होते हैं आपके जो Riccia के अदर पार्ट होते हैं, लाइक उसके सेक्स आर्गन, फोटोसिंथेटिक फिलामेंट, वो सब उसके दूसरे रीजन पे प्रेजेंट होते हैं, ठीक। अच्छा, Riccia के जो डॉर्सल वेंट्रल डॉर्सल सरफेस होता है ऊपर ग्रोइंग पॉइंट होता है। ग्रोइंग पॉइंट में क्या होता है, एपिकल नॉच पाया जाता है, ठीक। और इसमें बीच में क्या होती है, मिडरिब पाई जाती है। जैसे पत्तियों में मिडरिब पाई जाती है वैसे Riccia में मिडरिब पाई जाती है, ठीक। लेकिन एक स्पीसीज है आपका Riccia, Riccia discolor. Riccia discolor में आपका ये मिडरिब एब्सेंट होता है, साथ ही साथ आपके Riccia फ्लूटेंस में भी आपका मिडरिब एब्सेंट होता है, ठीक। तो ये बात भी आप लोग ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं जो आपके राइजॉइड्स होते हैं, स्केल होते हैं। आगे हम लोग राइजॉइड स्केल की बात समझेंगे, पहले यहीं पे कुछ बातें समझ लेते हैं। जो राइजॉइड्स होते हैं वो दो प्रकार के पाए जाते हैं। राइजॉइड्स का मतलब होता है रूट, ठीक। रूट लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसको हम लोग राइजॉइड्स कहते हैं। राइजॉइड्स दो प्रकार के होते हैं in case of bryophytes. Bryophyte में राइजॉइड्स दो प्रकार के होते हैं, पहला स्मूथ वाल्ड राइजॉइड, दूसरा ट्यूबरकुलेट राइजॉइड। अभी इसके बारे में हम लोग डायग्राम के साथ साथ देखेंगे और स्केल के बारे में भी जानेंगे। तो ये आपका वेंट्रल सरफेस रहा किसका, राइजॉइड्स का, ठीक, सॉरी Riccia का। आगे हम लोग समझते हैं कि मार्फोलॉजी यानी कि जो आपका Riccia है वो किस प्रकार से दिखाई पड़ता है। तो कुछ बातें यहाँ पे हम लोग लैंग्वेज के माध्यम से समझेंगे। तो जो आपका जो Riccia होता है वो जनरली क्या होते हैं, प्रोस्टेट होते हैं, यानी कि चपटा होता है। और कहाँ पे पाया जाता है, कोई सबस्ट्रेटम है तो उस पर वो ग्रो कर जाएँगे, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, पैच। पैच को हम लोग क्या बोलते हैं, Riccia रोसेट, ठीक। आगे बढ़ते हैं हम लोग। द थैलस इज स्मॉल, जो थैलस होते हैं Riccia के, यानी जो प्लांट बॉडी होता है वो बहुत ही स्मॉल होता है, जिसको आप और हम लोग अपने आंखों से नहीं देख पाते, यानी कि माइक्रोस्कोप के द्वारा उसे देखा जाता है, ठीक। द थैलस, ठीक, द थैलस इज स्मॉल, यानी कि मैंने बताया कि जो उसके थैलस क्या होते हैं, स्मॉल होते हैं, प्रोस्ट्रेट होते हैं, डॉर्सी वेंट्रल होते हैं। और एक पॉइंट आप लोग जोड़ लीजिएगा, डाइकॉट मसले ब्रांच होते हैं और ग्रीन कलर के दिखाई पड़ते हैं। कैसे दिखाई पड़ते हैं, ग्रीन कलर के, ठीक। अच्छा, जो आपका Riccia है वो देखने में लीवर की तरह दिखाई पड़ता है, यानी कि मैंने बताया था कि ये hepaticopsida का मेंबर है, जिसका, जिसको हम लोग लीवर वर्ट कहते हैं, यानी कि जो इसका थैलस है वो लीवर की तरह दिखाई पड़ता है, ठीक। तथा the dorsal surface of thallus has distinct midrib, उसके डॉर्सल सरफेस पे क्या पाया जाता है, मिडरिब पाया जाता है, जो आपको स्पष्ट दिखाई पड़ता है, ठीक।
Which ended in growing like structure called as apical notch. मैंने बताया था कि जो आपका मिड्रिप होता है वो कहाँ पे ख़त्म होता है, ऊपर जाके ख़त्म हो जाता है यहाँ पे, जिसको हम लोग एपिकल नोच कहते हैं। और एपिकल नोच पे क्या होता है, ग्रोइंग पॉइंट प्रेजेंट होता है, यानी कि अगर कोई फ-, कोई अगर नया आपका Riccia ग्रो करा तो यहीं से ग्रो करेगा और दो म-, डाइकाट मछली ब्रांच में ये क्या हो जाएंगे, आ-, आगे बढ़ जाएंगे, यानी कि नया Riccia का निर्माण करेगा। ठीक, जस्ट एपिकल नोच मैंने बताया कि एपिकल नोच के नीचे क्या होता है, आपका ग्रोइंग पॉइंट प्रेजेंट होता है। ठीक, उसके बाद मैंने बता, आप, आप समझते हैं कि आपके जो वेंट्रल सरफेस होते हैं जिस पे आपके क्या पाए जाते हैं, राइजॉइड्स एंड स्केल पाए जाते हैं। ठीक, वेंट्रल सरफेस पे आपके राइजॉइड्स और स्केल पाए जाते हैं। तो जो राइजॉइड्स होते हैं वो राइजॉइड्स कितने प्रकार के होते हैं, मैंने बताया कि राइजॉइड्स दो प्रकार के होते हैं, यूनिसेलुलर होते हैं। जो यूनिसेलुलर होता है राइजॉइड वो कैसे होते हैं, वो कलरलेस होते हैं। ठीक, ट्यूबरकुलेट होते हैं, ठीक, ट्यूबुलर होते हैं और हेयर लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है किसमें, आपके राइजॉइड्स में। ठीक, ventral surface of thallus is two type. जो आपका वेंट्रल सरफेस पे जो आपके राइजॉइड्स पाए होते हैं वो राइजॉइड कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। पहला मैंने बताया था कि स्मूथ वाल्ड राइजॉइड, दूसरा ट्यूबरकुलेट राइजॉइड। ठीक, स्मूथ वाल्ड राइजॉइड में क्या होता है कि इसमें दो लेयर पाई जाती हैं। ठीक, आउटर लेयर और इनर लेयर। आउटर लेयर और इनर लेयर दोनों लेयर क्या होती हैं, स्मूथ होती हैं, इसलिए इसे स्मूथ वाल्ड राइजॉइड का नाम देते हैं। ठीक, अच्छा, ये लिविंग में मैच्योरिटी के टाइम दिखाई पड़ता है। ठीक, उसके बाद it is organ of attachment and mainly absorb water and minerals from the water and minerals from the soil. जो आपके राइजॉइड्स होते हैं ये आपको सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं सबस्ट्रेटम से अटैच होने के लिए। उसके बाद आपको सॉइल से क्या देते हैं, वाटर और मिनरल्स एब्जॉर्ब करके देते हैं। ठीक, अभी हम लोग इसके स्ट्रक्चर के बारे में भी देखेंगे। उसके बाद दूसरा होता है आपका ट्यूबरकुलेट राइजॉइड्स। ट्यूबरकुलेट राइजॉइड ये कैसे होते हैं, ये जो इसका आउटर लेयर होता है वो तो स्मूथ होता है, बट इनर लेयर में फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होते हैं। कैसे होते हैं, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन। कहने का मतलब आउटर लेयर स्मूथ हुआ और जो आउटर लेयर क्या हुआ, स्मूथ हुआ, और अन-, इनर लेयर क्या होगा, इसमें फिंगर लाइक प्रोजेक्शन दिखाई पड़ता है, जिसके कारण हम लोग इसको ट्यूबरकुलेट राइजॉइड का नाम देते हैं। ठीक, कुछ इस प्रकार से दिखाई पड़ता है, यानी कि इस नुकीला होता है, यानी कि फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होते हैं। ठीक, ये कब दिखाई पड़ते हैं? It is dead at maturity, dead यानी कि मृत्यु के समय दिखाई पड़ते हैं जब कोई प्लांट होता है, ठीक। It also organ of attachment and mainly provide mechanical support to the thallus, यानी कि ये क्या करते हैं, ये मैकेनिकल आपको मैकेनिकल यानी कि उसको खड़े रहने के लिए या फिर कहीं सब स्टेटा में उसे चिपके रहने के लिए ये क्या करता है, मैकेनिकल स्ट्रेंथ सपोर्ट करता है, मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। तो आइए ट्यूबरकुलेट और स्मूथ वाल राइजोइड के बारे में देखते हैं। तो ये रहा आपका स्मूथ वाल राइजोइड, ठीक, जिसके आउटर और इनर लेयर, ठीक, आउटर और इनर लेयर दोनों कैसे हैं, स्मूथ हैं, ठीक। और वहीं बात करते हैं ट्यूबरकुलेट राइजोइड की। ट्यूबरकुलेट राइजोइड में जो आउटर लेयर होती है, आउटर लोअर के आउटर लेयर क्या होता है वो स्मूथ होता है, और इनर लेयर में इनर लेयर क्या होता है वो ट्यूब ट्यूबरेस्ट होता है, यानी कि उसमें फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होते हैं जो क्या करते हैं वाटर और मिनरल्स को एब्जॉर्ब करते हैं। जिस और जो आपके राइजोइड्स होते हैं इसमें हेयर लाइक स्ट्रक्चर भी पाए जाते हैं जो क्या करते हैं आपके सॉइल से न्यूट्रिशन और वाटर को यानी कि वाटर को और मिनरल्स को एब्जॉर्ब करते हैं और आपके Riccia को या फिर कोई भी प्लांट बॉडी bryophytes का हो गया उसको देते हैं, ठीक। दूसरा स्ट्रक्चर पाया जाता है आपके डॉर्सल सरफेस पे स्केल। तो इस पे स्केल क्या होता है, ये आपके वेंट्रल सरफेस पे पाए जाते हैं, ठीक, वेंट्रल सरफेस पाए जाते हैं। ये कैसे होते हैं, ट्रांसवर्स रो होते हैं, ठीक, यानी कि इसको रो के रूप में ऐसे ऐसे दिखाई पड़ते हैं, यानी कि इस प्रकार से ये होते हैं, ठीक। उसके बाद ये मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर होता है, ठीक, और कैसे होते हैं ये, टंग की जीभ के आकार की हो, की तरह होती है, जैसे आपके जीभ की आकार होती है ठीक उसी प्रकार से होती है, इसलिए इसको क्या कहते हैं, लिंगुलेट कहते हैं, लिंगुलेट कहते हैं, ठीक। ये कैसे दिखाई पड़ते हैं, तो इसका जो कलर होता है वो पिंक या वायलेट कलर का होता है, ठीक। ये होता है क्योंकि इनमें एंथोसियानिन पिगमेंट पाया जाता है, जिसके कारण ये कैसे दिखाई पड़ते हैं, एंथोसियानिन पिगमेंट के कारण जो आपके इस स्केल्स होते हैं वो कैसे दिखाई पड़ते हैं, पिंक या फिर वायलेट कलर के दिखाई पड़ते हैं, ठीक। अच्छा, ये किस किस का मतलब जो आपका ये स्केल है ये किस प्रकार से फंक्शन करता है, तो ये प्रोटेक्शन का काम करता है, ग्रोइंग पॉइंट को प्रोटेक्शन देता है, प्रोटेक्ट करता है, यानी कि उसको बचाता है, ठीक। आइए इसके स्ट्रक्चर को देख लेते हैं आपके इस स्केल का। तो स्केल का स्ट्रक्चर ये रहा, मैंने बताया कि कैसे होते हैं, मल्टी सेलुलर होते हैं, ठीक। इसमें क्या होता है, ये पिंक या वायलेट कलर का होता है क्योंकि इसमें एंथोसियानिन पिगमेंट पाया जाता है, जिसके कारण ये कैसे होते हैं, पिंक कलर दिखाई पड़ते हैं या फिर वायलेट कलर के होते हैं, ठीक।
आगे बढ़ते हैं हम लोग, आप लोग हम लोग एनाटॉमी देखते हैं, Riccia की एनाटॉमी किस प्रकार से दिखाई पड़ती है, यानी कि इसके हम लोग वीटीएस के बारे में पढ़ेंगे। तो आप जब Riccia को वीटीएस यानी कि उसका वर्टिकल सेक्शन काटेंगे तो वर्टिकल सेक्शन में जो आपका Riccia होता है यानी कि उसकी जो एनाटॉमी दिखाई पड़ती है वो दो रीजन में बटा होता है। कितने रीजन में बटा होता है? दो रीजन में, यानी कि दो पार्ट में डिवाइड होता है, ठीक। जो अपर पार्ट होता है, अपर पार्ट में क्या होता है, वो डार्सल फोटोसिंथेटिक, फोटोसिंथेटिक रीजन होता है, यानी कि उसमें फोटोसिंथेसिस की क्रिया होती है। और वेंट्रल रीजन पे क्या होता है, स्टोरेज रीजन होता है जिसमें स्टार्च पाया जाता है, ठीक। पहले आप समझिए जो एनाटॉमी होती है इसमें दो प्रकार के, अ, दो रीजन पाए जाते हैं, पहला डॉर्सल रीजन, दूसरा वेंट्रल रीजन। डॉर्सल रीजन में आपका फोटोसिंथेटिक रीजन को बोलते हैं, यानी कि उसमें फोटोसिंथेसिस होता है। जो दूसरा रीजन होता है वेंट्रल रीजन, वेंट्रल रीजन को हम लोग स्टोरेज रीजन का नाम देते हैं, ठीक। आइए पहले हम लोग डॉर्सल फोटोसिंथेटिक रीजन के बारे में समझते हैं। तो जो आपका डॉर्सल रीजन होता है, ठीक, डॉर्सल रीजन में क्या-क्या पाया जाता है उसको समझिए आप लोग। तो जो आपका अपर रीजन, ठीक, अपर जोन जिसको मैं अपर जो जोन जो होता है यानी कि ऊपर वाला स्ट्रक्चर डॉर्सल रीजन फोटोसिंथेटिक जिसको बोलते हैं, उसमें क्या होता है, ये इसको हम लोग फोटोसिंथेटिक जोन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फोटोसिंथेटिक जोन बोलते हैं, जिसमें क्या होता है कि फिलामेंट पाए जाते हैं। कैसे फिलामेंट पाए जाते हैं? फोटोसिंथेटिक फिलामेंट पाए जाते हैं, यानी कि ये आपको फोटोसिंथेटिक फिलामेंट दिखाई पड़ रहा है। ये कैसे होते हैं? ये अनब्रांच होते हैं, ठीक, यानी कि इसमें कोई ब्रांचिंग नहीं होती है फोटोसिंथेटिक फिलामेंट में, ठीक। फोटोसिंथेटिक फिलामेंट होती है जिसपे यहाँ पे दिखाया गया फोटोसिंथेटिक ये फिलामेंट है जिसमें कोई ब्रांचिंग नहीं होती है, यानी कि ये अनब्रांच होते हैं, ठीक। इस फोटोसिंथेटिक फिलामेंट के अंदर डिस्क्वाइडल शेप का, कैसा? डिस्क्वाइडल शेप का, इस फोटोसिंथेटिक में डिस्क्वाइडल शेप का क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है। क्या पाया जाता है? क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है, ठीक। उसके बाद इसमें एयर चैम्बर्स बने होते हैं। क्या बने होते हैं? एयर चैम्बर बने होते हैं, ठीक। ये क्या है आपके? एयर चैम्बर है, ठीक। और ऊपर क्या होता है? एयर पोर पाया जाता है, ठीक, यानी कि इसको एक दूसरे को डिवाइड करते हैं ये, और उसके ऊपर एयर पोर पाए जाते हैं और नीचे एयर चैम्बर पाया जाता है, ठीक। इतनी बात हो गई आपके फोटोसिंथेटिक रीजन या फिर जिसको आप लोग डॉर्सल रीजन भी बोलते हैं, ठीक।
नीचे उसको कौन सा रीजन होता है, तो नीचे आपका होता है लोअर जोन, जिसको हम लोग स्टोरेज रीजन बोलते हैं। स्टोरेज रीजन में क्या-क्या होते हैं, तो जो आपका स्टोरेज रीजन होता है इसमें स्टार्च पाया जाता है, रिजर्व फूड मटेरियल के रूप में स्टार्च पाया जाता है। जो ग्रीन कैसे होते हैं, जो ग्रीन कलर के नहीं होते ना, एक ग्रीन कलर के नहीं होते हैं, क्योंकि इसमें फोटोसिंथेटिक फिलामेंट नहीं पाया जाता। फोटोसिंथेसिस की क्रिया ऊपर ही होती है, ये ग्रीन कलर नहीं होते, ठीक। जो इसके सेल्स होते हैं ये कम, जो इसके सेल्स होते हैं ये कंपैक्ट यानी कि कंपैक्टली अरेंज होते हैं, एकदम कॉम्पैक्ट रूप में अरेंज होते हैं। आपके क्या ये आपके ये जो लोअर जोन होता है यानी कि स्टोरेज रीजन होता है, उसके जो सेल्स होते हैं पैरेन्काइमल सेल्स होते हैं, वो जो सेल्स होते हैं पैरेन्काइमल सेल्स वो आपका कंपैक्टली यानी कि बहुत कॉम्पैक्ट होकर एकदम जटिल क्या होते हैं, वो आपस में जुड़े हुए होते हैं, ठीक। ऊपर वाले रीजन को अपर एपिडर्मिस बोलते हैं और नीचे वाले रीजन को लोअर एपिडर्मिस का नाम देते हैं, ठीक। लोअर एपिडर्मिस से आपका राइजोइड्स और स्केल लगे होते हैं, जिसके बारे में मैंने अभी डिस्कस किया। जो इसमें दो प्रकार के राइजोइड्स होते हैं, ट्यूबरकुलेट राइजोइड, स्मूथ राइजोइड। और क्या होता है, एक स्पेशल टाइप का स्ट्रक्चर पाया जाता है स्केल, ठीक। स्केल कैसे होते हैं, तो ये लिंगुलेट होते हैं, जिह्वाकार होता है, ठीक। तो आपका ये वीटीएस रहा किसका, Riccia का। अब हम लोग डॉर्सल रीजन के बारे में, ठीक, अभी तो मैंने आपको सिर्फ ओरली बताया, अब आपको हम क्या करेंगे कि आपको कुछ लैंग्वेज के माध्यम से बताएंगे, ठीक। जो आपका डॉर्सल फोटोसिंथेटिक रीजन होता है, ठीक, it occurs on the dorsal surface. ये कहाँ पे पाया जाता है, Riccia के डॉर्सल सरफेस पे पाया जाता है। जो Riccia का थैलस होता है उसके डॉर्सल सरफेस पे पाया जाता है। And composed of many row of unbranched filament photosynthetic filament, यानी कि उसमें कई रो में, ठीक, कई रो में फोटोसिंथेटिक फिलामेंट पाए जाते हैं, जो कैसे होते हैं, वो अनब्रांच होते हैं, जो मैंने आपको दिखाया था ये वाला पार्ट, इस वाले पार्ट को यहाँ पे बात हो रही, ठीक, इस वाले पार्ट, इस वाले पार्ट की बात हो रही है। आगे हम लोग समझते हैं। Composed of many row unbranched photosynthetic filament, each cell of the photosynthetic filament are similar in structure. जो आपके फोटोसिंथेटिक फिलामेंट्स होते हैं वो कैसे होते हैं, एक जैसे होते हैं, यानी कि सिमिलर होते हैं साइज में और आकार में, ठीक। शेप और साइज उसकी क्या होती है, सिमिलर होती है। और क्या होते हैं, वो ग्रीन होते हैं, except terminal cell, terminal cell को छोड़ करके। जो टर्मिनल सेल होता है वो कैसे होते हैं, कलरलेस होते हैं, ठीक, कैसे होते हैं, कलरलेस होते हैं।
कम पैरासाइट होते हैं, कम पैरासाइट, ठीक, क्या होते हैं, कम पैरा टाइवर्ली होते हैं, यानी कि वो लार्ज होते हैं, और डिसकंटिन्यूअस एपिडर्मिस यानी कि उसमें उसके ऊपर आपका एपिडर्मिस लगा होता है, ठीक। कम पैराटाइवरली होता है जो लार्ज होते हैं, और क्या होते हैं उसमें डिसकंटिन्यूअस एपिडर्मिस होता है, यानी कि ऊपर एपिडर्मिस होता है जिसकी आकार और वो शेप क्या होते हैं वो निश्चित नहीं होते, ठीक। What photosynthetic filament is separated by separated from other air chamber. जो एक फोटोसिंथेटिक फिलामेंट है ये दूसरा जैसे ये बनाया गया और दूसरा ये उसके बाद ये, तो इस दोनों को अलग करने के लिए, ठीक, अलग करने के लिए एयर चैम्बर पाए जाते हैं, ठीक। और इस एयर चैम्बर के ऊपर एयर पोर होता है जो आउटसाइड होता है, स्मॉल होते हैं, और इस क्या करते हैं ये, ये गैस को एक्सचेंज करने में सहायता करते हैं, यानी कि जो ऊपर वाला पार्ट होता है ये गैस को एक्सचेंज यानी कि गैस को बाहर निकालने में कार्य करते हैं, ठीक। आगे समझते हैं हम लोग, ठीक, गैसियस एक्सचेंज को, एक गैस को एक्सचेंज करते हैं। The sex organ such as antheridia and archegonia are present, और ऊपर ही क्या होते हैं आपके, ठीक, एयर चैम्बर से आपके डॉर्सल सरफेस में आर्चिगोनिया और एंथ्रीडिया लगे होते हैं, ठीक, कहाँ पे होते हैं, डॉर्सल सरफेस पे। उसके बाद आता है बात आपका वेंट्रल सरफेस यानी कि नीचे का पार्ट। नीचे के पार्ट में आपको ये it is present on ventral surface, ये वेंट्रल सरफेस पे प्रेजेंट होते हैं just below the photosynthetic region. Photosynthetic region में आपका वेंट्रल रीजन होता है जिसमें कंपैक्टली यानी कि बहुत ही सघन रूप से क्या व्यवस्थित होता है, पैरेन्काइमा सेल। पैरेन्काइमा सेल बहुत ही सघन रूप से क्या होते हैं, व्यवस्थित होते हैं। The inner most layer from lower epidermis, जो आपका नीचे का लेयर होता है उस पर क्या होते हैं, लोअर एपिडर्मिस होते हैं, और लोअर एपिडर्मिस से आपके क्या लगे होते हैं, राइजोइड्स यानी कि रूट की तरह स्ट्रक्चर लगे होते हैं, जो क्या करते हैं, वाटर और मिनरल्स को एब्जॉर्ब करते हैं और आपके जो bryophytes हैं उसको स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं, ठीक। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अब बात करते हैं हम लोग रिप्रोडक्शन की। तो जो आपके bryophytes होते हैं इसमें दो प्रकार के रिप्रोडक्शन होती है। पहला होता है आपका वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, दूसरा होता है आपका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन।
अब वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन ये कई प्रकार से हो सकती है, जैसे कोई आपका bryophytes हैं, ठीक, लाइक मान लीजिए Riccia रोसेट है, तो इसमें क्या होता है, जो आपका Riccia रोसेट होते हैं, ठीक, इसमें डेथ या डीके, जैसे कोई आपका Riccia रोसेट ही माना मैंने, ये कोई क्या है, Riccia है, इसमें नीचे राइजोइड्स है, ऊपर क्या है, थैलस लोब है, ठीक। अब मान लीजिए ये क्या हो रहे हैं, ओल्ड होते जा रहे हैं और इस डेड होते जा रहे हैं। जब ये डेड होता जाएगा तो इसका इतना सरफेस पहले डेड होगा, फिर ऐसे ऐसे बढ़ते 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 यहाँ तक जब इसका डेड हो जाएगा तो ये ये सरफेस और ये ये लोब, ये लोब, ये लोब आपस में अलग हो जाएंगे और दो कितने, और दो Riccia या फिर ब्रायोफाइट का निर्माण करेंगे। तो इस, इस रीजन को, इस कहानी को हम लोग क्या बोलते हैं, डीके या डेथ बाय प्रोग्रेसिव रिप्रोडक्शन, ठीक। दूसरा क्या आता है, इसके लैंग्वेज के समझ लीजिए, it occurs by progressive death and decay posterior region, जो उसका पोस्टीरियर यानी कि ऊपर का रीजन होता है, ठीक, पीछे का, किसके, थैलस का। When the thallus and decay, जब थैलस क्या होता है, डेथ होता है या फिर डीके यानी कि अब वो मर जाए या फिर वो उस कगार पे हो यानी कि उसका डीके होता रहे, वो खराब होता रहे, ठीक। At of the thallus reaches up, up to later on the each thallus lobe, यानी कि डीके इस प्रकार से होता रहे कि उसके लोब तक पहुंच जाए और क्या को, और जो उसका लोब हो वो यंग Riccia के रूप में बदल जाए, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, डीके या फिर डेथ प्रोग्रेसिव रिप्रोडक्शन। दूसरा होता है बाय एडवेंटिटियस टिश्यू। दूसरा रिप्रोडक्शन वेजिटेटिव होता है जिसमें एडवेंटिटियस, अ, रूट्स के यानी कि ब्रांच के द्वारा होता है। ये कोई Riccia होता है मान लीजिए, इसमें को-, क्या होते हैं कि बहुत सारे एडवेंटिटियस ब्रांच हो निकल जाते हैं जिसके बाद में टूट जाने से एक नया Riccia का निर्माण हो जाता है, ठीक। तो इसके लैंग्वेज क्या है, इट एक्वेटिक स्पीसीज, ये कैसे होते हैं, ये एक्वेटिक स्पीसीज में पाया जाता है, ठीक। जो इस प्रकार का रिप्रोडक्शन किसमें पाया जाता है, एक्वेटिक स्पीसीज में, जैसे Riccia फ्लोटेंस मैंने बताया था आपका, ठीक। तो इसमें क्या होता है कि जो एडवेंटिटियस ब्रांचेज होती हैं वो वेंट्रल सरफेस यानी कि नीचे से एराइज होती हैं, सरफेस से क्या वेंट्रल सरफेस एराइज होती हैं। और ये जो ब्रांच होते हैं ये आ-, कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, ये आपके वेंट्रल सरफेस के प्रेजेंट होते हैं। उसके बाद क्या होता है, ये आपस में धीरे धीरे जर्मिनेट करते हैं और बाद में ये टूट के अलग हो जाते हैं और एक नए Riccia का निर्माण करते हैं।
तीसरा होता है ट्यूबर के द्वारा, ठीक, ट्यूबर के द्वारा होता है। तो ट्यूबर किस प्रकार से होता है उसको समझ लीजिए आप। तो Riccia की एक स्पीसीज है Riccia डिस्कलर, ठीक। Riccia डिस्कलर, डिस्कलर में क्या होता है कि इसमें इसके अपर रीजन पे, ठीक, अपर रीजन पे क्या होता है, लोब के ऊपर, ठीक, ट्यूब्स का निर्माण होता है। ये ट्यूब्स कब बनते हैं, अनफेवरेबल कंडीशन में, ठीक। अनफेवरेबल कंडीशन का मतलब जो आपके रिप्रोडक्शन होते हैं वो वा-, जनरली वाटर के थ्रू होते हैं, ठीक। बाय द वे वाटर नहीं मिला तो क्या करेंगे, ऊपर क्या, क्या बना लेंगे, ट्यूब्स बना लेंगे। इस ट्यूब के जरिए, इस ट्यूब के जरिए क्या करेंगे वो लोग, फेवरेबल कंडीशन आएगा, इसमें पैरेन्काइमेटिक स्ट्रक्चर बनेगा, यानी कि इसमें जो सेल्स होंगे वो अनफेवरेबल कंडीशन में रहेंगे और आ, आगे चल के क्या हो जाएंगे, ये लोब से अलग हो जाएंगे और जर्मिनेट करके एक नया Riccia का निर्माण करेंगे, ठीक। दूसरा होता है आपका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वो मोनोसियस होते हैं या फिर डायोसियस होते हैं, ठीक। और कैसे रिप्रोडक्शन पाए जाते में पाए जाते हैं, इसमें ऊगैमस होता है, ठीक। पहले बात समझिए आप, जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होते हैं वो ऊगैमस टाइप होते हैं। ऊगैमस का मतलब क्या हुआ, जो एंथ्रीडिया होगा वो छोटा होगा और फर्टाइल होगा, और जो आर्चिगोनिया होगा वो बड़ा होगा और वो स्टेराइल होगा, ठीक। ये इसको बोलते हैं हम लोग ऊगोनी, ऊगैमस, ठीक। और जो Riccia का स्पीसीज होती है, यानी कि जो Riccia होती है वो मोनोसियस भी हो सकती है, डायोसियस होते हैं, ठीक। मोनोसियस और डायोसियस का मतलब क्या होता है पहले वो समझिए आप लोग। तो मोनोसियस का मतलब ये हुआ कि जब दोनों सेक्स ऑर्गन मेल एंड फीमेल, यानी कि एंथ्रीडिया और आर्चिगोनिया, जब दोनों सेक्स ऑर्गन एक ही प्लांट के एक ही ब्रांच पे, ठीक, सेम प्लांट हो सेम ब्रांच हो, यानी कि अगर मान लीजिए प्लांट है तो इसी के सेम ब्रांच पे जब एंथ्रीडिया और आर्चिगोनिया डेवलप्ड होते हैं, आपस में फ्यूज करके एक नए, अ, Riccia का निर्माण करते हैं, bryophytes का निर्माण करते हैं, उसको हम लोग मोनोसियस बोलते हैं। और जब दोनों सेक्स ऑर्गन तो अलग-अलग ब्रांच पे हो, सेम प्लांट के अलग-अलग ब्रांच पे हो, तब उसको क्या बोलते हैं हम लोग, उसको बोलते हैं हम लोग डायोसी, अ, डायोसियस, या फिर इसी को हम लोग हेट्रोमेलिक भी बोलते हैं, ठीक। मोनोसियस को होमोमेलिक और डायोसियस को हेट्रोमेलिक, या फिर होमोसियस या फिर डायोसियस। होमोसियस को होमोमेलिक, डायोसियस को हेट्रोमेलिक, ठीक। जो मोनोसियस होते हैं, यानी कि मोनोसियस टाइप का जो रिप्रोडक्शन होता है वो Riccia रोबस्टा में, Riccia मेलेनोस्पोरा में और Riccia गाउटीजेनेटिका, गाउट, गाउटी काउजेनेटिका में इस प्रकार का रिप्रोडक्शन किसमें पाया जाता है? मोनोसियस में, यानी कि मोनोसियस का जो एग्जाम्पल होगा वो आपका क्या होगा? Riccia रोबस्टा होगा, Riccia रोबस्टा होगा, ठीक, Riccia रोबस्टा होगा। दूसरा Riccia मेलेनोस्पोरा है, तीसरा है Riccia काउंगेजेटिका, ठीक। अगला अगला आता है आपका क्या? डायोसियस। तो डायोसियस से मैंने बताया कि जो इसके सेक्स ऑर्गन होते हैं वो डिफरेंट ब्रांच पे होते हैं, जैसे Riccia डिसकलर, ठीक, जिसको हम लोग Riccia हिमालयंसिस बोलते हैं, ठीक। उसके बाद एक स्पीसीज है Riccia टुरस्टी, ठीक। उसके बाद एक स्पीसीज है Riccia पैरासोनी, ठीक। तो इस प्रकार का जो रिप्रोडक्शन होता है किसमें पाया जाता है? वो डायोसियस होते हैं, ठीक। अब बात हम करते हैं सेक्स ऑर्गन एंथ्रीडियम की, मेल सेक्स ऑर्गन एंथ्रीडियम की, ठीक। तो जो मेल सेक्स ऑर्गन एंथ्रीडिया होता है वो उसके दो स्ट्रक्चर होते हैं, ठीक। अपर स्ट्रक्चर को हम लोग क्या बोलते हैं? अपर स्ट्रक्चर को हम लोग बोलते हैं आपका ऊपर वाले को स्टाक बोलते हैं और नीचे वाले को फिलामेंट बोलते हैं, ठीक। जो सेक्स ऑर्गन होते हैं वो कहाँ पे पाए जाते हैं? वो डॉर्सल सरफेस पे प्रेजेंट होते हैं। कहाँ होते हैं? एंथ्रीडियल कैप, कैप, कैविटी में प्रेजेंट होता है, ठीक। एंथ्रीडियल कैविटी में प्रेजेंट होता है। और जो एंथ्रीडिया होता है वो स्टार ग्रूव लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, ठीक। ये स्टेराइल होते हैं, ठीक। इसमें स्टेराइल जैकेट पाया जाता है, ठीक। और इसमें एंथ्रोसाइट्स होते हैं आपके एंथ्रीडिया के अंदर, ठीक। ये कैसे होते हैं? तो ये आपके ये बाईफ्लैजिलेटेड क्या होते हैं? बाईफ्लैजिलेटेड होते हैं, ठीक। विप्लेस टाइप के होते हैं और कॉमा शेप्ड होते हैं, ठीक। इतनी बात हो गई। सरफेस ऑफ थैलस, ठीक, वो अंडर कौन से डॉर्सल सरफेस से पाया जाता है। The antheridia cavity open outside through a small pore. जो आपका एंथ्रीडियल कैविटी होती है वो इस एक स्मॉल पोर के द्वारा ऊपर खुलती है, जिसको हम लोग ऑस्टियोल बोलते हैं, ठीक। तो ये डायग्राम आपको दिख रहा होगा किसका, आपके एंथ्रीडिया का, ठीक। तो पहले आप लोग इसको समझिए, जो आपको एंथ्रीडिया होता है वो पियर शेप्ड यानी कि नाशपाती की तरह या फिर क्लब शेप्ड होता है, ठीक। कैसे होते हैं? क्लब शेप्ड उसके स्ट्रक्चर होते हैं, ठीक। कैसे होते हैं? क्लब शेप्ड स्ट्रक्चर पाया जाता है, ठीक। और ये दो पार्ट में बटा होता है, वहाँ पे मैंने थोड़ी सी मिस्टेक कर दी थी, स्टाल्क और बॉडी होता है, ठीक। क्या होता है, मैंने स्टाल्क और फिलामेंट बता दिया, स्टाल्क और बॉडी होती है, ये थोड़ी सी मिस्टेक हो गई। नीचे वाले पार्ट को हम लोग स्टाल्क बोलते हैं, ऊपर वाले पार्ट को बॉडी, यानी कि इस रीजन को स्टाल्क, ऊपर वाले रीजन को बॉडी, ठीक। जो आपके एंथ्रीडिया होती हैं, एंथ्रोजाइट्स इसमें निकलते हैं। जो एंथ्रोजाइट्स आते हैं एंथ्रीडिया के अंदर, एंथ्रोजाइट्स वो कैसे होते हैं, वो बाईफ्लैजिलेटेड होते हैं, यानी कि इसमें दो फ्लैजिला पाया जाता है। वो फ्लैजिला किसका, किसके मतलब फ्लैजिला का क्या उपयोग है, तो फ्लैजिला लोकोमोटरी आर्गन है, यानी कि ये मूवमेंट करते हैं, एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे जाते हैं, ठीक। अच्छा, इसके अंदर मैंने बताया कि एंथ्रोसाइट सेल होते हैं और इसके बाहर एक स्टेराइल जैकेट पाई जाती है, जिसको यहाँ पे दिखाया गया है, ठीक। एंथ्रेडियल कैविटी होती है, वो एंथ्रेडियल कैविटी ऊपर जाके ओपन होती है, जिसको हम लोग ऑस्टियोल बोलते हैं। और इस जो आपका ये कैविटी होती है, ठीक, इसमें क्या होते हैं, इसके बाहर एक फोटोसिंथेटिक फिलामेंट पाया जाता है, ठीक। आगे हम लोग बढ़ते हैं, जो आपका मैंने बताया कि जो आपका एंथ्रीडिया है वो क्लब शेप्ड या फिर पियर शेप्ड होते हैं, जिसपे दो पार्ट होते हैं। जो नीचे का पार्ट जिसको हम लोग बेसल बोलते हैं, बेसल पार्ट छोटा होता है और मल्टी सेलुलर होते हैं। उस पोर्शन को हम लोग क्या बोलते हैं, स्टार्क बोलते हैं, स्टाल्क बोलते हैं, ठीक। क्या बोलते हैं, स्टाल्क, ठीक। आगे बढ़ते हैं हम लोग, उसके बाद उस स्ट्रक्चर को स्टार्क बोलते हैं। वो कहाँ पे पाया जाता है, एंथ्रीडिया के बेसल रीजन पे, ठीक। अपर रीजन पे क्या होता है, तो अपर रीजन ओवल होता है, ठीक, या फिर कोनिकल जिसको बोलते हैं, अपर या कोनिकल स्ट्रक्चर होता है, जो क्या होता है, एंथ्रीडिया का फॉर्मेशन करता है। उस फॉर्मेशन को हम क्या बोलते हैं, बॉडी, यानी कि उस स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं, एंथ्रीडिया ऑफ बॉडी, यानी कि वो एंथ्रीडिया क्या क्या है, हेड पार्ट होता है, बॉडी का हेड पार्ट होता है, ठीक। जो सिंगल लेयर स्टेराइल जैकेट के द्वारा घिरा हुआ होता है, ठीक, किसके द्वारा सराउंड होता है, सिंगल लेयर स्टेराइल जैकेट के द्वारा, जिसको मैंने अभी दिखाया था। ये जो पार्ट होता है, ये वाला पार्ट, ये सिंगल लेयर स्टेराइल जैकेट के द्वारा क्या है, ये घिरा है, ठीक। आप ये देख सकते हैं, ये जो स्ट्रक्चर दिखाई पड़ रहा है, ये, ये क्या है, सिंगल लेयर स्टेराइल जैकेट है, ठीक। उसके बाद बात करते हैं आप लोग आपका, और ये क्या होते हैं, इनक्लोज्ड होते हैं, बंद होता है, जिसके अंदर हैप्लॉइड एंथ्रोसाइट्स होते हैं, जो आगे चल के, आगे चल के एंथ्रोजॉइड्स हो जाते हैं। और उसके बाद क्या करते हैं, मेटामॉर्फोसिस करते हैं। मेटामॉर्फोसिस करने के बाद, ठीक, जो इसके स्पाइरली क्वाइल्ड हो जाते हैं, यानी कि ये और क्वाइल्ड हो जाते हैं, और क्वाइल्ड हो जाके एक बाइफ्लैजिलेटेड एंथ्रोजॉइड्स का निर्माण करते हैं, ठीक, यानी कि बाइफ्लैजिलेटेड एंथ्रीडिया का निर्माण करते हैं। मेरे कहने का मतलब क्या है, एक बार फिर समझिए आप लोग, ठीक। ये जो आपका एंथ्रीडिया है, इसमें दो स्ट्रक्चर पाया जाता है, बेसल स्टार्क होता है, ऊपर बॉडी होता है, स्टार्क छोटा होता है, मल्टी सेलुलर होता है, ठीक।
उसके बाद जो बॉडी होती है, इसके बाहर एक स्टेराइल जैकेट पाई जाती है। स्टेराइल जैकेट में क्या होते हैं आपके, स्टेराइल जैकेट क्या होते हैं, सिंगल लेयर्ड होते हैं। इसके अंदर क्या होता है, एंथ्रोसाइट्स होते हैं। एंथ्रोसाइट्स क्या करते हैं, आगे चल के, अ, एंथ्रोजॉइड का निर्माण करते हैं। जो एंथ्रोजॉइड होते हैं वो बाइफ्लैजिलेटेड होते हैं, ठीक। इतनी बात मैंने बताई। उसके बाद इसके बाहर क्या होता है, इसके बाद एंथ्रीडियल कैविटी होती है जो ऊपर जाके किसमें ओपन होती है, ओस्टियोल में जाके ओपन हो जाती है, ठीक। उसके बाद जो आपके एंथ्रोजाइट्स बने वो मेटामॉर्फोसिस करेंगे और काफ़ी क्वाइल्ड हो जाएंगे, स्पाइरली क्वाइल्ड हो जाएंगे, बाद एंथ्रोजॉइड का निर्माण करेंगे, ठीक। आगे समझते हैं कि डेहिसेंस कैसे होगा एंथ्रीडिया का। डेहिसेंस का मतलब होता है स्फुटन यानी कि फटना, ठीक। देखिए जब आपका जो बॉडी है, ठीक, बॉडी में ढेर सारे, बॉडी में ढेर सारे, ठीक, बॉडी में ढेर सारे जब आपके क्या एंथ्रीडिया आ जाएंगे तो एंथ्रीडिया क्या हो जाएगा, आप ऐसे देखिए जब कुछ टाइम बीतेगा एंथ्रीडिया क्या हो जाएंगे, मेच्योर हो जाएंगे, ठीक। अच्छा, एंथ्रीडिया, एंथ्रीडिया जो हो जाएंगे वो क्या हो जाएंगे, मेच्योर हो जाएंगे, ठीक। अब उसका क्या होगा, तो ये क्या करेंगे, वाटर को एब्जॉर्ब करेंगे, ठीक। वाटर को एब्जॉर्ब करेंगे तो ये क्या हो जाएंगे, फूल जाएगा, ठीक। फूलने के बाद जब ये फूल जाएंगे तो इस पर एक प्रेशर पड़ेगा, ठीक। मान लीजिए एंथ्रीडिया है, ये आपका क्या है, ये आपकी बॉडी है। जब ये वाटर को एब्जॉर्ब करते जाएंगे करते जाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, स्वेलन हो जाएगा, फूलता जाएगा। तो ये कंडीशन ऐसी आ जाएगी कि ये क्या हो जाएगी, इस पर एक प्रेशर पड़ेगा। प्रेशर पड़ने के बाद जो जैकेट लेयर है वो क्या हो जाएगी, वो फट जाएगी, वो क्या हो जाएगी, फट जाएगी, रप्चर हो जाएगी, टूट जाएगी, ठीक। जिसके द्वारा क्या होगा, जो एंथ्रोजाइड्स उसमें पड़े हैं, पाइप फ्लैजिलेटेड एंथ्रोजाइड जो रहेंगे उसमें, ठीक, वो क्या हो जाएंगे, वो मुक्त हो जाएंगे, यानी कि वो बाहर निकल जाएंगे। इस क्रिया को क्या बोलते हैं हम लोग, डेहिसेंस बोलते हैं, ठीक। दूसरा आता है आपका आर्चिगोनिया सेकेंड सेक्स आर्गन, जिसको हम लोग फीमेल सेक्स आर्गन बोलते हैं, ठीक। ये भी कहाँ प्रेजेंट होता है, ये आपका डॉर्सल सरफेस पे प्रेजेंट होता है, ठीक। जो आरसी कहाँ पे होता है, आर्चिगोनियल चैम्बर में होता है, ठीक। ये कैसे होते हैं, ये फ्लास्क शेप्ड इसके स्ट्रक्चर होता है आपके आर्चिगोनिया। मैंने बताया कि ये जो आर्चिगोनिया है ये क्या है, ये फीमेल सेक्स आर्गन है जो आर्चिगोनियल चैम्बर में पाया जाता है, ठीक। उस आर्चिगोनियल चैम्बर को, यानी कि जो आर्चिगोनिया आर्चिगोनियल चैम्बर में एम्बेडेड होता है, यानी कि उसमें धंसा हुआ होता है, ठीक। क्या होते हैं वो, धंसे हुए होते हैं, ठीक। अच्छा, आर्चिगोनिया सबसे पहले आपका ब्रायोफाइट में देखा गया था। किसमें देखा गया था, फर्स्ट आर्चिगोनिया कहाँ देखा गया, देखा गया था, तो ब्रायोफाइट में देखा गया था, ठीक।
सबसे जो आपकी आर्चिगोनिया है वो एक्सोजीनस होती है, ठीक, एक्सोजीनस होती है। इसकी ओरिजिन क्या होती है? एक्सोजीनस होती है। और सबसे स्मॉलेस्ट आर्चिगोनिया किसमें होती है? Riccia में होती है, ठीक। सबसे स्मॉलेस्ट आर्चिगोनिया Riccia में होती है। सबसे बड़ी आर्चिगोनिया आपकी funeria में देखने को मिलती है, ठीक। यानी कि जो आप लोग Riccia पढ़ रहे हैं इसमें सबसे स्मॉलेस्ट आर्चिगोनिया होती है। और सबसे पहली बार आर्चिगोनिया कहाँ पे बना था? तो सबसे पहली बार आर्चिगोनिया आपका Riccia यानी कि ब्रायोफाइट में बना था, ठीक। जो आर्चिगोनिएट होते हैं उसके दो पार्ट होते हैं, ठीक, सॉरी तीन पार्ट होते हैं। क्या होता है? स्टाल्क होता है, वेंटर होता है और नेक होता है, ठीक। स्टाल्क, वेंट्रल, नेक होते हैं जो इस प्रकार से दिखाई पड़ते हैं, ठीक। देखिए इसके तीन पार्ट मैंने बताया, नीचे स्टार्क होता है, मिडिल में वेंटर होते हैं और ऊपर नेक होता है, ठीक। वेंटर सेल कैसे होते हैं? तो स्टार्क पहले स्टाइल से समझते हैं। तो स्टार सेल क्या होते हैं? ये होते हैं आपके मल्टी सेलुलर होते हैं, ठीक। कैसे होते हैं ये? ये मल्टी सेलुलर होते हैं, ठीक, मल्टी सेलुलर होते हैं। बेसल पार्ट पे पाया जाता है, यानी कि नीचे के रीजन पे पाया जाता है, ठीक। उसके ऊपर क्या होता है? वेंटर होते हैं, ठीक। वेंट्रल कहाँ पे होता है? तो वेंट्रल आपका मिडिल रीजन पे होता है। ये एक स्वेलन स्ट्रक्चर है, यानी कि फूला हुआ स्ट्रक्चर है, ठीक। इसमें नीचे की तरफ एक लार्ज एग सेल पाया जाता है, नीचे लार्ज एग सेल पाया जाता है, ऊपर एक वेंटर कैनाल सेल पाया जाता है, ठीक। ऊपर क्या होते हैं? वेंटर कैनाल सेल पाए जाते हैं, ठीक। जिसमें जो आपका एग सेल होता है, एग सेल में एक सेल को क्या बोलते हैं हम लोग? एक सेल को ओवम होते हैं, जिसमें ओ स्पोर होते हैं, ठीक, ओ स्पोर होते हैं। उसके ऊपर आपका नेक हो जाता हो, पाया जाता है। नेक क्या होता है? एक यह अपर रीजन पे पाए जाते हैं, जिसमें फोर टू सिक्स, चार से छः नेक कैनाल सेल पाया जाता है, four to six neck canal cell पाया जाता है। उसके ऊपर क्या होते हैं? तो उस नेक कैनाल सेल जो होते हैं वो एपेक्स, उसके एपेक्स पे क्या होते हैं? नेक कैनाल सेल के एपेक्स पे फोर कवर सेल पाए जाते हैं, ठीक। ढक्कन की तरह दो दिखाई पड़ते हैं, दो छुपे हुए रहते हैं, चार कवर सेल पाए जाते हैं। कवर सेल कहाँ खुलता है? तो ओस्टियोल के ऊपर, यानी कि कवर सेल ऊपर ओस्टियोल में ओपन होता है, ठीक। तो मैंने क्या क्या बताया? नीचे स्टार्क होता है जो मल्टी सेलुलर होता है, बेसल पार्ट होता है, ठीक। उसके ऊपर वेंटर होता है। वेंटर कैसा है? एक, एक स्वेलन स्ट्रक्चर है, ठीक, जिसमें आर्चिगोनियम होता है। जो आर्चिगोनियम होता है उसमें दो सेल्स होते हैं, एक लार्ज आपका एक सेल होता है, स्मॉल क्या होता है वेंटर कैनाल सेल, जिसको हम लोग वीसीसी बोलते हैं, ठीक। उसके ऊपर नेक होता है, नेक में four, four to six neck canal cell पाए जाते हैं। ये जो नेक कैनाल सेल होते हैं वे एक एक कवर सेल के द्वारा कवरिंग होती है, ठीक। ये किसके द्वारा कवर होते हैं, कवर सेल के द्वारा। कवर सेल कहाँ पाया जाता है, एपेक्स पे पाया जाता है, सबसे ऊपर पाया जाता है। और किसके द्वारा, उसके ऊपर क्या होता है, ऑस्टियोल, ऑस्टियोल में जाके वो ओपन होता है, ठीक। आगे मैंने बताया था सबसे पहली ही क्लास में जो आपके ब्रायोफाइट में जो फर्टिलाइजेशन होता है वो जूडोगैमस होता है, ठीक। च्यूडोगैमस यानी कि फर्टिलाइजेशन दो प्रकार का होता है, च्यूडोगैमस और सिफेनोगैमस। च्यूडोगैमस का मतलब क्या है, जब फर्टिलाइजेशन वाटर के थ्रू हो, ठीक, जिसमें वाटर की आवश्यकता हो उसे जूडोगैमस कहते हैं। और सिफेनोगैमस क्या होता है कि इसमें वाटर की नहीं बल्कि इसमें पॉलन ट्यूब के द्वारा क्या होता है, फर्टिलाइजेशन होता है, ठीक। तो इसमें तीन प्रोसेस होती है। पहला होता है डिहेसेंस होता है, किसका, एंथ्रीडिया का, जो मैंने देख लिया। उसके बाद क्या होगा, डिहेसेंस होगा आर्चिगोनियम का। फिर जो आपका एंथ्रीडिया होगा वो मूव करते हुए कहाँ जाएगा, आर्चिगोनियम की तरफ, ठीक। तो इसमें तीन स्टेप्स होती हैं, ठीक। तो मैंने यहाँ पे क्या होती है, यानी कि जैसे आप, जैसे आपका आर्चिगोनिया, ठीक, या आपका आर्चिगोनिया का जिस प्रकार से, सॉरी एंथ्रीडिया का जिस प्रकार से स्फुटन हुआ, डेहिसेंस हुआ, वैसे ही आर्चिगोनिया का स्फुटन और डेहिसेंस होगा, ठीक। उसके बाद क्या होगा, ये मूव करते हैं क्या, एंथ्रीडिया मूव करते करते कहाँ पे जाएगा, आर्चिगोनिया के पास। आर्चिगोनिया के पास जैसे ही पहुंचेंगे तो फर्टिलाइजेशन होगा, ठीक। अब जब फर्टिलाइजेशन होगा, बिफोर फर्टिलाइजेशन जो आपका नेक कैनाल सेल है और वेंटर कैनाल सेल, ये क्या हो जाएंगे, टी जनरेट्स हो जाएंगे। टी जनरेट मतलब हो जाएगा नष्ट हो जाएंगे। नष्ट होके क्या बना-, बनाएंगे, म्यूसिलेजिनस सब्सटेंस बनाएंगे, जो क्या करेगा, जो एब्जॉर्ब करेगा किसको, वाटर को। वाटर को जैसे जैसे एब्जॉर्ब करेगा तो वो क्या हो जाएंगे, फूल जाएंगे, ठीक। और जैसे जैसे वो फूलता हुआ चला जाएगा, यानी कहने का मतलब जो आपका ये स्टियोल है, ठीक, यहाँ पे आपका क्या पहुंचा, आपका पहुंचा एंथ्रीडिया, एंथ्रीडिया इस पे पहुंचा, यहाँ से यहाँ आया, इस पे इस फ्यूज करके फा-, क्या किया, फर्टिलाइजेशन करके जाइगोट बनाया। जाइगोट कराने के बाद क्या किया, ये स्वोलन स्टिक यानी कि ये फूलता जाएगा और यहाँ से वाटर मिनरल्स एब्जॉर्ब हो जाएंगे। वाटर मिनरल्स एब्जॉर्ब करते करते क्या हो जाएगा, ये जो यहाँ के वीसीसी यानी कि वेंटर कैनाल सेल होगा और क्या होगा, neck canal cell, venter canal cell और नेक कैनाल सेल ये आपस में डिजनरेट होके म्यूसिलेजिनस शीथ बनाएंगे। वो म्यूसिलेजिनस शीथ क्या करेगा, इनको जो है कि वाटर और मिनरल्स एब्जॉर्ब करने में हेल्प करेगा, ठीक। उसके बाद ये मतलब जैसे जैसे वाटर और मिनरल्स को एब्जॉर्ब करेंगे तो ये फूलता चला जाएगा, और जब फूलता चला जाएगा तो उस पर एक प्रेशर बनेगा, ठीक। प्रेशर बनने के बाद ये एग्जर्ट हो जाएगा, यानी कि प्रेशर बनने के बाद फूट जाएगा, जिसके द्वारा जो कवर सेल है वो क्या हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा। जैसे जैसे प्रेशर बढ़ेगा कवर सेल रिमूव होगा, ठीक, और एक रास्ता बन जाएगा, ठीक। यानी कि जब ये कवर सेल आपका हट जाएगा, ठीक, जैसे जैसे प्रेशर पड़ेगा तो ये प्रेशर पड़ते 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 यहाँ पे जाएगा तो ये कवर सेल क्या हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा। जैसे ही कवर सेल रिमूव होगा तो आपका जो एंथ्रोजॉइड्स है, ठीक, एंथ्रीडिया यानी कि जो आपके फीमेल सेक्स ऑर्गन आर्चिगोनिया और एंथ्रीडिया आपस में फ्यूज करके जो एंथ्रोजॉइड्स बनाए हैं वो कहाँ हो जाएंगे, बाहर हो जाएंगे। तो जब ये बाहर हो जाएंगे एंथ्रीडिया तो क्या करेंगे, फिर ये क्या करेंगे, अपना लाइफ साइकिल इसी तरह से परफॉर्म करेंगे, ठीक। यानी कि फिर ये किसी मेल सेक्स ऑर्गन पे जाए, फीमेल सेक्स ऑर्गन पे जाएंगे, फिर वहाँ से फ्यूज हो जाएंगे और क्या करेंगे, एक नए Riccia marchantia यानी कि ब्रायोफाइट का निर्माण करेंगे, ठीक। अच्छा, एक सबसे मेन पॉइंट जो आपका लाइफ साइकिल होता है किसका, ब्रायोफाइट का, वो हैप्लोडिप्लॉन्टिक होता है, यानी कि सबसे ज़्यादा उसमें हैप्लॉइड स्टेज पाई जाती है और कम टाइम के लिए डिप्लॉयड स्पोर इस, इस स्टेज पाई जाती है, यानी कि जिस कारण इसको हम लोग हैप्लॉइड, ठीक, क्या बोलते हैं, डिप्लॉयड हैप्लॉन्टिक बोलते हैं, ठीक, डिप्लो डिप्लो हैप्लॉन्टिक बोलते हैं, ठीक, सॉरी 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 हैप्लो डिप्लॉन्टिक, यानी कि हैप्लॉइड स्पोर स्टेज जाता <coughs> हैप्लॉइड स्टेज ज़्यादा होता है, डिप्लॉयड स्टेज कम होता है। आगे क्या होगा कि जो इसके जाइगोट आपस में क्या करेंगे, यानी कि जब जाइगोट बन जाएगा तो जाइगोट से क्या होगा, स्पोरोफाइट का निर्माण होगा, ठीक। स्पोरोफाइट में क्या होता है, जो स्पोरोफाइट होते हैं वो डिप्लॉयड स्ट्रक्चर होते हैं, ठीक, यानी कि इसमें आपके एंथ्रीडिया और आर्चिगोनिया, ठीक, एंथ्रीडिया और आर्चिगोनिया, यानी कि एंथ्रीडिया यन होता है और आर्चिगोनिया भी यन होता है, ये दोनों आपस में मिल करके जाइगोट बनाते हैं, जो क्या होते हैं, टू एन होते हैं। उस टू एन स्ट्रक्चर को हम लोग क्या बोलते हैं, स्पोरोफाइट बोलते हैं। वो स्पोरोफाइट सबसे पहला सेल होता है किसके, स्पोरोफाइट जनरेशन का, यानी कि जाइगोट स्पोरोफाइट का सबसे पहला फर्स्ट सेल है, यानी कि इस जनरेशन का, ठीक, स्पोरोफाइट जनरेशन का, ठीक। और जो जाइगोट होता है वो कहाँ प्रेजेंट होता है, वेंटर में होता है, ठीक, यानी कि the zygote is present inside venter of archegonium. Archegonia के अंदर आपका जाइगोट प्रेजेंट होता है। कहने का मतलब जैसे ये आपका आर्चिगोनिया था, ठीक, ये यहाँ पे जब आपका एंथ्रीडिया आया तो एंथ्रीडिया आपस में आके किससे फ्यूज किया, आर्चिगोनिया से। तो आर्चिगोनिया जब फ्यूज किया यानी कि A N A N two N बना, तो जब जाइगोट बना तो कहाँ पे है ये, ये तो अभी कहाँ पे है, किसके अंदर है, आर्चिगोनिया के अंदर है, ठीक। उसके बाद क्या हो जाएगा, ये बाहर सिक्रेट होगा, यानी कि सेल वॉल इस पे होगा, ठीक, सेल वॉल के द्वारा ये सिक्रेट रहेंगे, ठीक।
अब आगे समझते हैं कैसे डेवलपमेंट होता है स्पोरोफाइट का। स्पोरोफाइट अब कैसे डेवलपमेंट करेगा, ठीक, आगे कैसे नए Riccia का निर्माण करेगा, marchantia का निर्माण करेगा, यानी कि ब्रायोफाइट का कैसे निर्माण करेगा, आज उसी के बारे में हम आगे समझते हैं, ठीक। The development of sporophyte occurs in the winter. जो स्पोरोफाइट का आगे के निर्माण होता है वो कहाँ पे होता है, विंटर में होता है, ठीक। विंटर के क्या क्या स्टेज है आइए समझते हैं। तो पहले मान लीजिए ये विंटर है, विंटर के अंदर जाइगोट है, ठीक। उसके बाहर क्या बनेगा, सेल वाल बनेगी पहले, ठीक। सेल वाल बनेगी जो आपको यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है, सेल वाल बनेगा, ठीक। उसके बाद क्या करेंगे, ये डिवीजन करेंगे। कैसे डिवीजन होंगे, ट्रांसफर डिवीजन होगा या फिर जिसको हम लोग लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन बोलते हैं, ठीक। ये आपस में डिवाइड होके दो सेल बनाएंगे, ठीक, दो सेल बनाएंगे, टू सेल स्ट्रक्चर बनाएंगे। उस सेल, टू सेल स्ट्रक्चर को हम लोग क्या बोलते हैं, प्री एम्ब्रियो बोलते हैं, ठीक। यानी कि अभी नया एम्ब्रियो बना होता है, जिसलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्री एम्ब्रियो बोलते हैं, ठीक। जब प्री एम्ब्रियो क्या करेगा, फिर से लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन करेगा, ठीक। क्या करेगा, क्या करेगा, वर्टिकल या फिर जिसको बोलते हैं हम लोग लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन। लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन करेगा, कहने का मतलब मेरा यहाँ पे आपका क्या है, ये आपका क्या है, ये आपका टू सेल स्ट्रक्चर है। जब ये आपस में सीधे डिवाइड करेंगे तो एक सेल इधर, एक सेल इधर और एक सेल इधर, एक सेल इधर, यानी कि फोर सेल स्ट्रक्चर बन जाएगी। इस फोर सेल स्ट्रक्चर में कौन सा डिवीजन हुआ, तो आपका वर्टिकल डिवीजन हुआ, ठीक, जिसको हम लोग लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन भी बोलते हैं, ठीक। तो लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन हुआ, ठीक। इस लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन के बाद क्या होगा, पेरिक्लाइनल डिवीजन होगा, यानी कि इसके, इसमें एक सर्कुलर डिवीजन होगा, इस प्रकार से, इस प्रकार से डिवीजन होगा, जिस प्रकार से यानी कि जैसे लॉन्गिट्यूडनल हुआ तो कैसे हुआ, ये लॉन्गिट्यूडनल हुआ, लेकिन जब फोर सेल स्ट्रक्चर बन जाएगा तो वो फिर डिवाइड करेगा पेरिक्लाइनल डिवीजन से, जिससे एट से फोर सेल क्या हो जाएंगे, एट सेल हो जाएंगे, ठीक। पेरिक्लाइनल डिवीजन होगा तो फोर सेल से एट सेल के स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो जाएंगे, ठीक। फिर क्या होगा, इनरेगुलर डिवीजन होगा, यानी कि बार बार डिवीजन होगा, ठीक, बार बार डिवीजन होगा तो ये मल्टी सेलुलर बना देंगे, जिसमें बीस से लगभग चालीस सेल होगा, ठीक, बीस से चालीस सेल होगा और दो लेयर का निर्माण करेगा। ऊपर वाले सेल को एम्पीथीसियम, अंडर वाले, अंदर वाले सेल को एंडोथीसियम बोलते हैं, ठीक, एंडोथीसियम और एम्पीथीसियम, ठीक। तो जो आगे एम्पीथीसियम क्या करेगा, जो एम्पीथीसियम रहेगा, ठीक, यानी कि बा-, आ, बाहर वाला जो सेल होगा वो स्टेराइल जैकेट का, यानी कि किसका निर्माण करेगा? स्टेराइल जैकेट का निर्माण करेगा, ठीक। अंदर वाला जो होगा उसमें क्या होगा, उसमें स्पोर मदर सेल्स होंगे। वो स्पोर मदर सेल क्या करेगा, आ, और एक बात, अंदर का जो एक उसके ऊपर और एक लेयर हो जाएगा जो वेंटर के द्वारा बना था, तो वेंटर के द्वारा एक सेल बनेगा जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, कैलिप्ट्रा बोलते हैं। कैलिप्ट्रा जो बना था वो किसके द्वारा बना, वो वेंटर के द्वारा बना। वेंटर के द्वारा बना तो ये क्या हुआ, ये हैप्लॉइड होगा यानी कि गैमेटोफाइट होगा। लेकिन जो इसके अंदर स्पोर है वो कैसे है, वो स्पोरोफाइट यानी कि वो टू एन है। और बाहर का जो ये स्ट्रक्चर दिख रहा है आपको, ये कैलिप्ट्रा, ये किसके द्वारा बना, ये वेंटर के द्वारा बना। वेंटर द्वारा जो सेल बना था वो कैसा है, वो गैमेटोफाइट है, ठीक। वो कैसे है, वो गैमेटोफाइट है। आगे जो मैंने बताया था कैलिप्ट्रा किसके द्वारा बना था, तो ये बना था आपके वेंटर के द्वारा, ठीक। अब ये जो आप, आपका सेल है ये आगे चल के मियोसिस करेगा, ठीक। मियोसिस का मतलब एक से चार सेल स्ट्रक्चर बनाएंगे। ये वन सेल स्ट्रक्चर दिख रहा है तो ये चार सेल स्ट्रक्चर बनाएगा, ठीक। तो ये चार cell structure, four cell structure बनाएंगे, ठीक। टेट्राड जिसको बोलते हैं, टेट्राड हैप्लॉइड स्पोर बनाएगा, यानी कि इसमें आपको तीन दिखाई पड़ रहे हैं, एक पीछे छुपा हुआ होता है, ठीक। Riccia में जब ये मेच्योर होगा, ठीक, कैप्सूल बनाएगा, ठीक। कैप्सूल आगे चल के क्या बनाएंगे, तो, ठीक, आई कई जो आपका हैप्लॉइड टेट्राड स्पोर है, इसके बाद एक स्टेराइल जैकेट लेयर हो जाएगी। स्टेराइल जैकेट लेयर होगी तो आगे चल के क्या बनाएंगे, कैप्सूल, फूड सीटा कैप्सूल बनाएगा। लेकिन क्या होता है कि इसमें आपका सीटा एब्सेंट होता है, तो यानी कैप्सूल होगा। कैप्सूल आगे चल के क्या बनाएगा, कैप्सूल आगे चल के नए स्पोरोफाइट यानी कि नए जनरेशन का निर्माण करेगा, ठीक। तो ये क्या हुआ, लाइफ साइकिल हुई आपके Riccia की, ठीक। आइए इसी प्रोसेस को हम लोग समझते हैं आपके लैंग्वेज के माध्यम से, ठीक। पहले क्या बना था, मैंने बताया कि जाइगोट बनेगा। जाइगोट क्या करेगा, ये न्यूक्लियस में होगा। न्यूक्लियस क्या करेगा, ट्रांसफर डिवीजन करेगा। ट्रांसफर डिवीजन करने के बाद टू सेल प्री एम्ब्रियो बनाएगा। जो नया नया एम्ब्रियो बना है उसी के द्वारा ये बनेगा, ठीक। यानी कि ये प्री एम्ब्रियो होगा। प्री एम्ब्रियो कैसा होगा, टू सेल्ड होगा, ठीक, टू सेल्ड होगा, ठीक। आगे क्या होगा, तो two cell pre embryo undergo vertical division या फिर लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन। जो आपका टू सेल स्ट्रक्चर है वो आगे चल के क्या करेंगे, वो लॉन्गिट्यूडनल या फिर जिसको आप लोग बोलते हैं क्या, वर्टिकल डिवीजन, ठीक। ये आगे चल के वर्टिकल डिवीजन करने के बाद फोर सेल स्ट्रक्चर बनाएंगे, ठीक, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, क्वाटरनरी एम्ब्रियो, ठीक। फोर सेल स्ट्रक्चर बनाएंगे, ठीक। अब जो ये फोर सेल स्ट्रक्चर है तो क्या करेगा, ये पेरिक्लाइनल डिवीजन करेगा तो एट सेल स्ट्रक्चर बनाएगा, जिसको हम लोग ऑक्टा एम्ब्रियो कहेंगे, ठीक। एट सेल स्ट्रक्चर बनाएगा। अब ये ऑक्टा क्या करेगा, ऑक्टा एम्ब्रियो आगे चल के इन रेगुलर डिवीजन करेगा। इन रेगुलर डिवीजन करने के बाद ट्वेंटी से फोर्टी सेल का निर्माण करेगा, यानी कि बीस से चालीस सेल बनाएगा, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, मल्टी एम्ब्रियो बोलते हैं, ठीक, मल्टी एम्ब्रियो बोलेंगे।
अगला है पेरिफेरल सेल, ठीक, जो पेरिफेरल सेल है एम्ब्रियो का वो एम्पीथीसियम बनाएगा, ठीक, जो पेरी पेरिफेरल बनाएगा वो एम्पीथीसियम बनाएगा, और जो सेंट्रल का सेल होगा वो क्या बनाएगा, वो एंडोथीसियम बनाएगा, यानी कि जो बाहर की तरफ सेल रहेंगे वो एंडो एंडो एम्पीथीसियम, और अंदर अंदर वाला सेल यानी कि बाहर वाला सेल आपका एम्बी एम्पीथीसियम, अंदर अंदर का सेल एंडोथीसियम का निर्माण करेगा। आगे जो एम्पीथीसियम होगा वो कैसे होंगे, वो स्टेराइल जैकेट होंगे, ठीक, जैकेट जैकेट लेयर होंगे, किसके होंगे, कैप्सूल के। अंदर वाला क्या होगा, ये एंडोथेसियम होगा, जो क्या हो गया, स्पोरोजिनस टिश्यू करेगा। उस स्पोरोजिनस टिश्यू में क्या होता है, स्पोर मदर सेल पाया जाता है, ठीक, एस एम सी यानी कि spore mother cell, S M C spore mother cell, ठीक। आगे आगे बढ़ते हैं हम लोग, जो आपका डिप्लॉयड एस एम सी यानी कि स्पोर मदर सेल है वो आगे चल के मियोसिस करेगा। मियोसिस करके आइसोबाइलेटरल या फिर टेट्राड, आइसोबाइलेटरल या फिर टेट्राल, टेट्राड का फॉर्मेशन करेगा, जिसको जो कैसा होगा वो फोर सेल्ड होगा, ठीक, कैसा होगा, फोर सेल्ड होगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं हम लोग लास्ट पॉइंट पे, the venter of archegonia form sterile haploid calyptra, ठीक, जो वेंटर सेल होगा, जो वेंटर सेल होगा आगे चल के आर्सीगोनिया में स्टेराइल हैप्लॉइड कैलिप्ट्रा का निर्माण करेगा। वो कैलिप्ट्रा क्या करेगा, वो आपका कैलिप्ट्रा जैकेट लेयर का काम करेगा, यानी कि आपके कैप्सूल को क्या करेगा, आपके कैप्सूल को, आपके कैप्सूल को प्रोटेक्ट करेगा, उसको क्या करेगा, जैकेट लाइट स्टेराइल जैकेट वाला उसको प्रोटेक्ट करेगा, ठीक। Structure of mature sporophyte, Riccia का जो स्ट्रक्चर है मेच्योर स्पोरोफाइट कुछ इस प्रकार से दिखाई पड़ेगा, ठीक। इसमें तीन सेल होती है, इक्सोस्पोरियम, मीसोस्पोरियम और एंडोस्पोरियम। अभी इसके बारे में बात करते हैं हम लोग। पहले आप लोग क्या समझते हैं, जो आपका स्पोरोफाइट किसका, या Riccia का जो मेच्योर स्पोरोफाइट होगा वो किस प्रकार से दिखाई पड़ता है, आइए समझते हैं। Structure of mature sporophyte of Riccia. जो Riccia का, Riccia का जो स्पोरोफाइट होता है यानी कि उसमें फूट, सीटा, कैप्सूल तीन स्ट्रक्चर होता है, लेकिन इसमें क्या होता है, आपके स्पोरोफाइट में Riccia में कैप्सूल तो पाया जाता है, but foot and seta, foot and seta क्या होते हैं, वो एब्सेंट होते हैं, ठीक। तो इस उसके बाद जो आपका स्पोरोफाइट है जब वो मैच्योर होगा, जो उसमें सिर्फ कैप्सूल होगा, तो जो कैप्सूल होते हैं वो स्फेरिकल होते हैं या फिर ओवल इन शेप होगा, ठीक। उस ओवल इन शेप को एक जैकेट लेयर यानी कि स्टेराइल जैकेट लेयर क्या करेगी, उसको सराउंड कर रहेगी, ठीक। वो जो स्टेराइल जैकेट लेयर होगी वो हैप्लाइड होगी, जो किसकी बनी होगी, वेंटर की बनी होगी। उस वेंटर सेल को क्या बोलेंगे हम लोग, कैलिप्ट्रा बोलेंगे, ठीक।
और जो स्टेराइल जैकेट लेयर होगी वो उसके अंदर क्या होगा, स्पोर मदर सेल होगा। क्या होगा, स्पोर मदर सेल होगा, ठीक। वो आगे क्या करेंगे, आगे चल के मियोसिस करेंगे, मियोसिस करके टेट्राड या फिर आइसोबाइलेटरल का निर्माण करेंगे, यानी कि लास्ट वाले स्टेज की बात कर रहे हैं यहाँ पे, इस वाले स्टेज की, यहाँ पे इस वाले स्टेज की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक। क्या हुआ ये, जब ये स्पोर मदर है, यानी कि ये मेच्योर स्पोर मदर सेल है, ठीक। क्या है ये मेच्योर एक्सपीडी, क्या है ये मेच्योर Riccia है। तो क्या किया ये, ये क्या करेंगे, यानी कि जो Riccia है ये इसमें सिर्फ कैप्सूल पाया जाता है, फूड सीटा तो एब्सेंट होता है। जब फूड सीटा एब्सेंट होगा, ठीक, तो कैप्सूल ही बचेगा। जो कैप्सूल होते हैं वो क्या होते हैं, जो कैप्सूल होते हैं वो स्फेरिकल ओवल शेप के होते हैं, सराउंड बाइट किसके द्वारा घिरे होते हैं, स्टेराइल जैकेट के द्वारा घिरे होते हैं, ठीक। जो स्टेराइल जैकेट के द्वारा घिरे होते हैं वो हैप्लॉइड होते हैं। क्यों हैप्लॉइड होते हैं, क्योंकि वो वेंटर के द्वारा बने होते हैं, ठीक, जिसको हम लोग कैलिप्ट्रा कहते हैं। मैंने बताया कि वेंटर द्वारा बने होंगे, ये वाला कैलिप्ट्रा इसको बोलेंगे, ठीक, कैलिप्ट्रा बोलेंगे। और जो कैलिप्ट्रा होगा उसके अंदर यानी कि मदर सेल होगा, स्पोर मदर सेल होगा, वो आगे चल के मियोसिस करेंगे, टेट्राल आइसोलेटर का निर्माण करेगा, स्पोर का निर्माण करेगा, ठीक। आगे चल के फिर क्या करेगा, कैप्सूल डेहिसेंस होगा। आइए देखते हैं कैप्सूल का डेहिसेंस कैसे होगा, यानी कि कैप्सूल किस प्रकार से फटेगा, ठीक। तो ये सब बात, सारी बातें मैंने बता दिया था, इसके बारे में बता दिया कि कैसे कैसे क्या होगा, तो आप लोग इसको देख सकते हैं, ठीक। आगे समझते हैं, but mature capsule have many haploid spore. इसमें क्या होता है, मेनी हैप्लॉइड स्पोर होती हैं। अब उसके अंदर देखिए हैप्लॉइड स्पोर रह गया, बस कुछ कुछ टाइम के लिए क्या हुए थे, डिप्लॉयड हुए थे, यानी कि जाइगोट बना था, उसके बाद क्या हुआ, फिर स्पोरोफाइट बना, स्पोरोफाइट के बाद फिर हैप्लॉइड स्पोर आ गया, ठीक, यानी कि इसलिए इसको हैप्लोडिप्लॉन्टिक बोलते हैं, ठीक। आगे देखते हैं, when the capsule, when the capsule becomes mature, जब कैप्सूल, अ, क्या हो जाएगा, मेच्योर हो जाएगा, ठीक। जैसे ही कैप्सूल, कैप्सूल मेच्योर हुआ, वाटर को एब्जॉर्ब करेगा, वो स्वोलन हो जाएगा, उस पर एक प्रेशर, प्रेशर एक्सर्ट होगा। प्रेशर एक्सर्ट होने के बाद जो कैलेप्ट्रा है, यानी जिसको हम लोग स्टेराइल जैकेट लेयर बोलते हैं, वो रैप्चर हो जाएगी। रैप्चर होगी तो क्या होगी, जो उस पर स्पोर्स होंगे वो कैप्सूल से क्या हो जाएंगे, बाहर रिलीज हो जाएंगे, ठीक। अब देखिए जो बाहर रिलीज हो गए तो जो यंग स्पोरोफाइट है, यंग गैमेटोफाइट हो गए, यानी कि जो, अ, बना होगा तो वो नया ही होगा, ठीक। जो न-, नया स्पोरोफाइट होगा उसमें तीन स्ट्रक्चर पाई जाती है, ठीक। फर्स्ट, अ, उस यंग गैमेटोफाइट को हम लोग फर्स्ट सेल गैमेटोफाइट, यानी कि उस स्पोर को हम लोग फर्स्ट सेल बोलेंगे, किसके, गैमेटोफाइटिक जनरेशन की, वो फर्स्ट सेल होती है, ठीक। उसमें तीन लेयर होती हैं, अं-, बा-, सबसे बाहर की तरफ एक्सोस्पोरियम, अंदर की तरफ मेसोस्पोरियम, और उसके अंदर यानी कि outer exosporium, middle mesosporium, inner endosporium, मान लीजिए अंदर तो साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियस रहेगा ही, ठीक। आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो स्पोर इज हैप्लॉइड, जो स्पोर होगा कैसा होगा, हैप्लॉइड होगा।
ट्राई एंगुलर होगा या फिर जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, पिरामिडल बोलते हैं, ठीक, ट्राई एंगुलर शेप का होगा और सराउंडेड बाय थ्री लेयर, तीन लेयर से सराउंड होगा, जिसको मैंने बताया कि एक्सोस्पोरियम, मीजोस्पोरियम और एंडोस्पोरियम बोलते हैं, ठीक। स्पोर किस प्रकार से जर्मिनेट करेगा वो समझिए आप लोग। Spore germination when the haploid spore, जब इस जब आपका जो हैप्लॉइड स्पोर बना, ठीक, तो अब वो सॉइल के कांटेक्ट में आएगा, ठीक, सॉइल के कांटेक्ट में आएगा तो वाटर को एब्जॉर्ब करेगा, ठीक, और उसके बाद एब्जॉर्ब वाटर एंड उसके बाद क्या होगा, स्वोलन होगा। स्वोलन होने के बाद फिर एक प्रेशर एग्जर्ट होगा, प्रेशर एग्जर्ट होगा तो उसकी सेल वाल क्या हो जाएगी, रप्चर हो जाएगी। जैसे ही रप्चर होगी अब उसकी सेल वाल, सेल वाल रप्चर होने के बाद जो इंडोथेसियम है, इंडोस्पोरियम है, इंडोस्पोरियम क्या करेगा, मेरे कहने का मतलब देखिए ये आपका क्या स्पोर है, इसमें exosporium, mesosporium, endosporium, cytoplasm, nucleus है, ठीक। अब क्या होगा कि जो इसकी सेल वाल होगी ये क्या करेगा, वही वाटर और मिनरल्स को एब्जॉर्ब करेगा तब तो ये जीवित रहेगा। जैसे ये वाटर मिनरल्स को एब्जॉर्ब होगा तो कैसे होंगे, इसके जो अपर रीजन है, ठीक, ये जर्मिनेट करता चला जाएगा। जर्मिनेट करेगा तो क्या होगा, पहले तो वाटर मिनरल को एब्जॉर्ब किया, ये फट गया, तो जो इसका बीच का, बीच का जो स्ट्रक्चर होता है, ठीक, ठीक, बीच वाला पार्ट, बीच वाला पार्ट जर्मिनेट करके एक सेल, सेल से जर्मिनेट करके यंग स्पोरोफाइट बनाएगा, और जो नीचे वाले सेल होंगे, ठीक, एंडोथीसियम के अंदर सेल, एंडोस्पोरियम, एंडोस्पोरियम यानी कि अंदर का सेल, एंडोस्पोरियम क्या होगा, ये आगे चल के यंग Riccia का निर्माण करेंगे, ठीक, यानी कि जो मीसोस्पोरियम, मीजो, मीजोस्पोरियम है, ठीक, और एक्सपोस्पोरियम, एक्सोस्पोरियम, मीजोस्पोरियम भी क्या करेंगे, वो इसको फूड न्यूट्रिशन देंगे और ये धीरे धीरे जर्मिनेट करके इस प्रकार से स्ट्रक्चर बना लेगा, जैसे आपको ये दिख रहा है, ठीक, यानी कि ये दो स्ट्रक्चर आपके मीजोस्पोरियम और एक्सोस्पोरियम ये नीचे ही रह जाएंगे, और जो आपका ये है एक्सो, ये इंडोस्पोरियम, ये इंडोस्पोरियम क्या करेगा, आगे चल के जर्मिनेट करके एक नया यंग Riccia का निर्माण करेगा, जिसमें राइजोइड्स और सब कुछ प्रेजेंट होगा, ठीक। तो ये बातें अभी तक कंप्लीट Riccia के बारे में बताया मैंने। तो एक बार फिर से अगर आपको देखना तो देख लीजिए Riccia का कैसे कैसे क्या होता है, ठीक, तो आप लोग देख सकते हैं, ठीक। इसका जो गैमेटोफाइट प्लांट बॉडी होता है कुछ इस प्रकार से दिखाई पड़ता है, ठीक। इसका, इसका जो ये दो, इसमें दो सरफेस होते हैं, डॉर्सल और वेंट्रल होते हैं। ये मार्फोलॉजी मैंने बता दिया। तो इसमें दो प्रकार की रूट पाई जाती है, ये भी मैंने बताया था आपको। रूट के बाद बताया कि Riccia का मैच्योर सॉरी एनाटॉमी किस प्रकार से होता है, ये भी मैंने आपको बता दिया। टार्सल रीजन पे क्या क्या होता है, वेंट्रल रीजन पे क्या क्या प्रेजेंट होता है। रिप्रोडक्शन दो प्रकार से मैंने बताया है, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में दो सेक्स ऑर्गन इंक्लूड होते हैं, आर्चिगोनिया और एंथ्रीडिया। एंथ्रीडिया और आर्चिगोनिया क्या करते हैं, आपस में फ्यूज, आपस में मैच्योर होकर फ्यूज करते हैं। फ्यूज करके करने के बाद जाइगोट, जाइगोट क्या होती है, स्पोरोफाइट की पहली सेल होती है, ठीक।
स्पोरोफाइट की पहली सेल होती है, फिर जो आगे चल के स्पोरोफाइट क्या करते हैं, स्पोरोफाइट आगे चल के जो है कि एक नए स्पोरोफाइट में तीन सेल होने चाहिए, बट इसमें केवल कैप्सूल पाया जाता है। कैप्सूल आगे चल के क्या करेगा, कैप्सूल आगे चल के एक नया स्पोर का निर्माण करेगा, जो आगे चल के वही कैप्सूल स्पोरोफाइट बनाएगा, फिर वही स्पोरोफाइट आगे चल के न्यू कैप्सूल यानी कि न्यू Riccia या फिर ब्रायोफाइट का निर्माण करेगा। तो यानी कि सारी बातें मैंने आपको बता दी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कर दीजिएगा। ठीक, मिलते हैं अगले लेक्चर में कुछ अच्छे इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ।